हेलो एवरीवन, आज मैं आपको बहुत ही कमाल की जानकारी देने वाला हूँ fish pond के बारे में, मछलियों की केयर किस तरह की जाए उस बारे में। आज से करीब एक साल पहले भी मैंने fish pond के ऊपर वीडियो बनाया था और उस वीडियो के अंदर आप लोगों का काफ़ी अच्छा प्यार मिला, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला। उस वीडियो के ऊपर अभी करीब सत्तर हज़ार से ज़्यादा व्यूज़ हैं और उस वीडियो को देखकर बहुत सारे लोगों ने अपने घर पे fish pond भी बनाया, लेकिन कई लोगों को बहुत ही प्रॉब्लम हो रहा है, जैसे कि उनकी मछलियाँ मर जा रही हैं या फिर मछलियाँ बाहर टब से कूद जा रही हैं या फिर मछलियाँ बीमार रह रही हैं और वो अपनी मछलियों को क्या खिलाएं, सर्दियों में उनकी केयर किस तरह की जाए, इन सभी क्वेश्चन का जवाब आपको आज की इस वीडियो में मिल जाएगा। तो आप इस वीडियो में लास्ट तक, अंत तक बने रहिएगा। मैंने भी अपने fish pond के ऊपर गर्मियों से ध्यान देना बहुत ही कम कर दिया था। जैसे कि आप देख ही रहे हैं, ये मेरे एक रूम में पड़ा हुआ है और इसके अंदर आप देख सकते हैं पानी भी बहुत कम हो गया है और मछलियाँ भी बहुत ही कम हो गई हैं क्योंकि इनका केयर उतना अच्छा से किया नहीं जा रहा था और मैं तो बस इसमें खाना डालकर छोड़ दे रहा था, इसके अलावा इसकी केयर मैं उतनी अच्छे से नहीं कर रहा था। तो आज मैं इस अपने पुराने वाले fish टब को, fish pond को साफ़ करने वाला हूँ और दोबारा से मैं कुछ नई मछलियों को इसमें ऐड करूँगा। और जैसा कि सर्दियाँ आ रही हैं तो उसके लिए हीटर और भी ढेर सारे सामान को ख़रीदना है, लेकिन उससे पहले मैं अपने इस fish pond को साफ़ करता हूँ। सबसे पहले मैं इन सभी पौधों को जो आप वाटर कैबेज देख रहे हैं उनको निकालूंगा। इसको वाटर लेटूस भी बोलते हैं। यह पौधा काफ़ी खूबसूरत होता है। अभी तो इसका साइज़ छोटा है क्योंकि मैं अपने इस pond का केयर नहीं कर पा रहा था, लेकिन अगर आप इसके अच्छे से केयर करेंगे तो ये काफ़ी हेल्दी भी हो जाता है और काफ़ी बड़े साइज़ का भी हो जाता है। इसके बाद ये जो दूसरा प्लांट है, ये मेरा मॉस का वाटर मॉस, इसको भी बाहर निकालता हूँ। और अब जब अब आप देख सकते हैं पानी ये कितना गंदा है और इसमें मछलियाँ भी आपको क्लियर नहीं दिखेंगी, लेकिन मेरे पास नेट है तो उसकी मदद से मैं इसमें जितनी भी मछलियाँ हैं उनको बाहर निकाल लेता हूँ। जैसा कि आप देख ही रहे हैं नेट में ये मछलियाँ आ जा रही हैं। मैं इन मछलियों को निकाल के साइड कर ले रहा हूँ। फिर उसके बाद जो ये पानी है इसको मैं अपने पौधों में दे दूँगा, क्योंकि जो fish का वेस्ट होता है उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा अमोनिया होता है और उसको अगर आप पौधे के अंदर देंगे तो आपके पौधे काफ़ी हेल्दी रहेंगे। तो मैं इन मछलियों को निकाल कर और उसके बाद जो ये गंदा पानी है ये अपने पौधों के अंदर डाल देता हूँ। और आप यहाँ पे देखिए मेरा ये जो fish pond है वो किस हालत में और कहाँ पे रखा हुआ था। अभी तो मैंने इसका पानी निकाल दिया है, तो चलिए अब इसको साफ़ करते हैं। और आपको याद होगा इस जगह पे मैं अपना fish pond रखता था बॉन्साई के बगल में, लेकिन यहाँ पर अभी कुछ अडेनियम के सीडलिंग्स और छोटे पौधे हैं तो इनको जल्दी से हम यहाँ से हटाते हैं और उसके बाद दोबारा अपने fish pond को इसी जगह पे शिफ्ट कर देते हैं। तो जो हमारा fish pond है वो दोबारा से आ गया है अपनी जगह पे और मैंने इसकी अच्छी तरह से साफ़ सफाई कर दी है। आप देख सकते हैं अंदर से ये कितना ज़्यादा क्लीन है। और इसके बाद अब मैं इसमें दोबारा पानी भरता हूँ और ये पानी मेरा सिंटेक्स से आ रहा है। और अगर आप में से कोई अगर चापाकल का पानी, खारा पानी इस्तेमाल कर रहा है तो उसको ना करें। और अगर आप खारा पानी इस्तेमाल करेंगे तो वो पानी जल्दी पीला हो जाएगा, तो आप उसका इस्तेमाल ना करें। तो पानी भरने के साथ साथ मैंने अपने इस fish pond को सजा भी दिया है। नीचे एक टूटा हुआ गमला पहले रहता था, इसमें उसको रख दिया है ताकि मछलियाँ इसके अंदर छिप सकें। और अब मैं इसमें दोबारा अपने पौधों को ऐड कर रहा हूँ। जितने भी मेरे पौधे थे उन सभी को ऊपर सजा दे रहा हूँ। मैं इन पौधों का इसलिए इस्तेमाल करता हूँ क्योंकि मछलियाँ जब ब्रीडिंग करती हैं और उनके जब बच्चे होते हैं, वो बच्चे इन एक्वेटिक प्लांट्स के अंदर छिपे रहते हैं और बड़ी मछलियाँ उनको नुकसान नहीं पहुँचा पाती हैं, ना ही उनको पकड़ती हैं। वो इसी में छिपकर बड़े होते हैं और फिर बड़ों के साथ घूमना चालू कर देते हैं। तो अब बारी आता है इस pond के अंदर दोबारा से मछलियाँ डालने का। जैसा कि आप देख ही रहे हैं मेरे पास पाँच छः मछलियाँ ही बची हैं, बाकी सब लो मेंटेनेंस लो केयर करने की वजह से वो मर गई। तो इन मछलियों को जल्दी से इस pond के अंदर डालते हैं। मैंने नेट के अंदर मछलियों को निकाल लिया है और अब हम जल्दी से इनको पानी के अंदर छोड़ देते हैं ताकि ये दोबारा से अपने fish pond के अंदर खुशी से रह सकें। तो इन मछलियों को तो हमने दोबारा से इनके fish pond के अंदर छोड़ दिया है, लेकिन अभी हमारा काम ख़त्म नहीं हुआ है। अभी हमें जाना है एक्वेरियम शॉप और वहाँ से मैं कुछ मछलियों को ख़रीदूँगा और कुछ उनके एसेसरीज़ को ख़रीदूँगा, जैसे कि एक्वेरियम हीटर, fish फूड और fish मेडिसिन। और इसके अलावा आपको मैं एक्वेरियम शॉप घुमाऊँगा भी। तो चलिए चलते हैं एक्वेरियम शॉप के अंदर। तो अब हम आ चुके हैं एक्वेरियम शॉप के अंदर। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर टेट्राज की वैरायटीज़ हैं, इनको भी आप fish pond के अंदर रख सकते हैं। और यहाँ पर भी कुछ टेट्रा की दूसरी वैरायटी हैं और बार्ब भी हैं, बार्ब वैरायटी भी है, इनको भी आप fish pond के अंदर रख सकते हैं। ये भी काफ़ी आसानी से रह लेती हैं और यहाँ पर आप इनका प्राइस भी देख सकते हैं। लेकिन मैं जिन मछलियों को रखता हूँ वो है मौली मछलियाँ। आप देख सकते हैं इस टैंक के अंदर ये मौली मछलियाँ भरी पड़ी हैं। मौलीज़ के अलावा इसमें प्लेटी मछलियाँ भी हैं, तो उनको भी आप fish pond के अंदर रख सकते, लेकिन मैं मौली मछलियों को ही रखता हूँ। तो जल्दी से मैं इसके अंदर से कुछ मछलियों को पसंद करता हूँ और फिर हम चलते हैं घर पे। तो अब हम आ चुके हैं घर पे और जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने काफ़ी सारा सामान ख़रीदा है जो कि आपके सामने पड़ा हुआ है। सबसे आगे में यहाँ पर मछलियों का खाना रखा हुआ है, ये आपको काफ़ी आसानी से एक्वेरियम शॉप के अंदर मिल जाएगा। तो बहुत सारे लोग जो पूछ रहे थे कि मछलियों को क्या खिलाएं, तो आपको इस तरह का पैकेट मिलेगा और, और इसके अंदर छोटे-छोटे से दाने रहते हैं जो कि मछलियों को खिलाया जाता है। मैं आपको आगे खिलाते हुए भी दिखाऊंगा। और ये है एक्वेरियम हीटर जो कि हम अपने इस fish pond के अंदर लगाने वाले हैं, क्योंकि अभी सर्दियों का मौसम आ गया है और ये अब आउटसाइड बाहर रहने वाला है छत के ऊपर, तो हीटर तो ज़रूरी है। ये 50 वाट का हीटर है और मेरा टब भी 50 लीटर का है। और एक मैंने ये मेडिसिन लिया है, ये मेरे पास ख़त्म हो गया था। इसके अलावा भी मैं कुछ और मेडिसिन का इस्तेमाल करता हूँ, वो भी मैं आपको आगे दिखाऊंगा। और इस पैकेट के अंदर मैंने मछलियों को लिया है, जैसा कि आप देख ही रहे हैं ये मछलियाँ कितनी हेल्दी हैं, कितनी फुर्तीली हैं। तो जल्दी से हम इन मछलियों को अपने fish pond के अंदर डालते हैं। लेकिन नई मछलियों को fish pond के अंदर डालने का एक तरीका होता है, अगर आप उसको फॉलो नहीं करेंगे तो आपकी मछलियाँ मर जाएंगी। तो चलिए अब मैं आपको वो तरीका बताता हूँ और आपको मेरी मछलियाँ कैसी लगी आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो सबसे पहले आपने जो पैकेट लाया है उसको आपको अपने एक्वेरियम के अंदर या फिर अगर आपने इस तरह का pond बना है उस pond के अंदर उस पैकेट को रख देना है 15 से 20 मिनट के लिए। और फिर उसके बाद आपको वो पैकेट खोलना है और उसमें से मछलियाँ निकाल कर आपको डाल देना है। और इस प्रोसेस को हम लोग एक्वामिलेट कहते हैं। ऐसा करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जो पैकेट के अंदर का पानी है उसका टेम्परेचर, उसका तापमान कुछ और होता है और जो हमारा pond है उसका तापमान कुछ और होता है, उसके अंदर जो पानी है उसका तापमान कुछ और होता है। तो अगर आप दोनों को अचानक से मिलाएंगे तो मछलियाँ स्ट्रेस में आ जाती हैं और कई बार मछलियाँ मर भी जाती हैं। तो इससे बचने के लिए आप 15 से 20 मिनट के लिए मछलियों को एक्वामिलेट होने के लिए छोड़ दीजिए और फिर उसके बाद आप अपनी मछलियों को पैकेट से बाहर निकाल कर अपने fish pond के अंदर डाल सकते हैं या फिर डायरेक्ट पानी के साथ भी उनको उझल कर डाल सकते हैं। लेकिन मैं पानी से बाहर निकाल कर मछलियों को ही डालता हूँ, जैसा कि आप देख ही पा रहे होंगे सामने। तो अब बारी आता है हीटर लगाने का। जैसा कि अभी सर्दियों का सीज़न स्टार्ट हो रहा है और रात के समय काफ़ी ज़्यादा ठंडी होता है और रात में पानी भी बहुत ही ज़्यादा ठंडा हो जाता है, जिसके कारण हमारी मछलियाँ बीमार भी हो सकती हैं या फिर मर भी सकती हैं। तो उससे बचने के लिए हमें हीटर लगाना होगा अपने fish pond के अंदर। चाहे आप अपने pond को इंडोर रखें या फिर आउटडोर रखें, मेरी तरह छत पे रखें या फिर रूम के अंदर रखें, लेकिन आपको हीटर लगाना ही होगा। और हीटर लगाने का एक और ये फ़ायदा है कि आपकी मछलियाँ फुर्तीली रहती हैं, सर्दियों के मौसम में भी एक जगह पर बैठी नहीं रहती हैं। और जो हीटर होता है आप देख पा रहे होंगे कुछ इस तरीके का दिखता है अंदर से, ये ग्लास का कवर होता है जिसके कारण आपकी मछलियों को करंट नहीं लगेगा। और ऊपर यहाँ पर एक छोटा सा आप जो देख रहे हैं रेड कलर का स्क्वायर में चरखुट घेरे में बना हुआ है, वहाँ पर टेम्परेचर बताता है। तो अभी ये 28 डिग्री पे सेट है। ऊपर से ये जो आप देख रहे हैं ये लंबा सा बटन निकला हुआ है, इससे आप टेम्परेचर बढ़ा घटा सकते हैं, लेकिन 28 डिग्री पे ही आपको रखना है, ना ज़्यादा ना कम। और यहाँ पर आप जो गोल सर्किल दिख रहे हैं रेड कलर का, उसमें बल्ब भी जलता है, वो आपको रात के समय ही पता चलेगा, दिन में तो पता नहीं चलेगा। और आपको एक और बात ध्यान देना है कि हीटर को आपको स्टार्ट करके चालू करके पानी के अंदर नहीं लगाना है, या फिर अगर आप हीटर को प्लग में लगाकर स्विच ऑन करके बार-बार बाहर और अंदर करेंगे तो आपका हीटर क्रैक भी हो जाएगा। और अगर आपका हीटर कहीं क्रैक हुआ और उसमें पानी चला गया तो आपकी मछलियों को करंट लग जाएगा और आपकी मछलियाँ मर जाएंगी। तो सबसे बढ़िया है कि आप पहले हीटर को पानी के अंदर डाल दीजिए और उसके बाद उसको ऑन कीजिए।
अभी रात हो चुका है और अभी आपको pond के अंदर, fish pond के अंदर केसरिया रंग का लाइट जलता हुआ दिखेगा, वो हीटर का लाइट है। अभी मैंने बाहर लाइट ऑन किया तो आपको अंदर fish pond के अंदर जो हीटर का लाइट है वो कम दिख रहा होगा, लेकिन अभी भी आप देख सकते हैं हल्का हल्का आपको लाइट दिख ही रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, मतलब कि हमारा हीटर स्टार्ट है, हीटर चालू है और हमारी मछलियों को अब कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, मछलियाँ हमारी हेल्दी रहेंगी। और यहाँ पर जो आप देख रहे हैं वाइट कलर का प्लग, इससे पहले यहाँ पे पीला कलर का प्लग मैंने लगाया था तो वो ख़राब हो गया था, जिसके कारण करंट नहीं जा रहा था हीटर के अंदर, तो मैंने उसको बदला और अभी आप देख सकते हैं हमारा हीटर स्टार्ट हो गया, चालू हो गया है। और अब हमारी मछलियों को ठंड नहीं लगेगा रात के समय, ना ही इस fish pond का पानी ठंडा होगा। जैसा कि अब सुबह हो गया है तो चलिए अब मैं आपको fish मेडिसिन जो मछलियों की दवाइयाँ होती है उसके बारे में बताता हूँ। ब्लू और रेड ढक्कन वाला, रेड कैप वाला जो मेडिसिन आपको जो बॉटल दिख रहा है वो दोनों जनरल मेडिसिन हैं। आप इन दवाइयों को एक महीने के गैप के बाद अपने fish pond के अंदर डाल सकते हैं। आपकी मछलियाँ बीमार हो या ना हो, फिर भी आप इन दोनों में से किसी को भी डालेंगे तो आपकी मछलियाँ हमेशा हेल्दी रहेंगी। और ये जो हरे ढक्कन वाला बॉटल आपको दिख रहा है ये फंगस के लिए है। अगर आपके मछलियों के अंदर फंगस लग गया है या, या फिर अगर आपके pond के अंदर फंगस लग गया है तो उससे बचने के लिए, उससे बचाव के लिए आप हरा वाला मेडिसिन डाल सकते हैं। ये मेडिसिन भी आपको, ये सभी मेडिसिन आपको एक्वेरियम शॉप में जहाँ से हमने मछलियाँ खरीदी थी वहाँ पे आपको मिल जाएंगी। मैं जब भी इस्तेमाल करता हूँ तो इन तीनों को ही एक बार में डाल देता हूँ एक महीने के गैप के बाद। और इन दवाइयों को आपको मछलियों के मुंह में नहीं डालना है, ना ही मछलियों के ऊपर डालना है। आपको पानी के अंदर सिंपली कुछ बूंद डाल देना है। दस लीटर पानी के लिए आपको दो बूंद इस्तेमाल करना है इन दवाइयों को, दो दो बूंद हर दवाई को। और अगर आपका pond बड़ा है तो उस हिसाब से दवाइयों को भी आप बढ़ा सकते हैं। अगर आपका pond सौ लीटर का है तो आपको बीस बूंद डालना होगा, और अगर आपका pond पचास लीटर का है, जिस तरह की मेरा pond है, तो आपको दस बूंद डालना होगा इन दवाइयों को, दस दस बूंद। दवाइयों के बाद अब बारी आता है fish फूड का कि हम अपने मछलियों को कौन सा खाना खिलाएं। बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं कि क्या हम अपनी मछलियों को आटा खिला सकते हैं, बिस्किट खिला सकते हैं या ब्रेड खिला सकते हैं। आप इन सभी चीज़ों को खिला सकते हैं, लेकिन अगर मछलियों ने उनको छोड़ दिया, वो बच गई आपके pond के अंदर, तो वो महकने लगेंगी और आपके pond के अंदर कीड़ा आ जाएगा, जिससे आपकी मछलियों को ही प्रॉब्लम होगा। तो आप इन सभी चीज़ों को इस्तेमाल करने के बजाय आप fish फूड जो मछलियों के लिए खाना बना हुआ है उसको इस्तेमाल कीजिए। मैं ये ऑप्टिमम इस्तेमाल करता था पहले, लेकिन जो मैंने नया पैकेट ख़रीदा है वो ट्रायो का है। ये थोड़ा सा महंगा फूड है ऑप्टिमम वाले से। मैं किसी ब्रांड का प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, बस मैं जो खाना इस्तेमाल करता हूँ वो मैं आपको बता रहा हूँ। ये मुझे सत्तर रुपये का मिला और जो ट्रायो है वो मुझे एक सौ दस रुपये का मिला। आप कोई सा भी fish फूड इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जो सबसे बेस्ट होता है और जो हर जगह पे मिल सकता है काफ़ी आसानी से वो है ऑप्टिमम। एक मछली को आपको तीन से चार दाना खाना खिलाना है, उस हिसाब से आपके पास जितनी मछलियां हैं उतना आप fish फूड, उतना आप खाना दे सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं खाना देने के बाद तुरंत ही मछलियां काफ़ी उछलने लगी और जल्दी से पानी के ऊपर आकर खाना खाना भी चालू कर दी। जैसा कि आप देख ही रहे हैं ये सभी मछलियां कितनी तेज़ी से खाना खा रही हैं। तो चलिए अब मैं आपको कुछ खुशखबरी भी दे देता हूँ। जिन मछलियों को मैं ख़रीद कर लाया था उनमें से कोई प्रेग्नेंट थी, मतलब कि उसके पेट के अंदर बच्चा था और वो बच्चे अब बाहर आ चुके हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं pond के किनारे घास में छुपे हुए आपको छोटे-छोटे से वाइट कलर के, ब्लैक कलर के और ग्रे कलर के आपको बच्चे देखने को मिल जाएंगे। ये बच्चे बहुत ही छोटे हैं और इनको देखना भी बहुत ही मुश्किल है। आप कोशिश कीजिए बच्चे देखने का, शायद आपको एक आध बच्चे दिख जाएं। और आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मुझे उम्मीद है कि जो जो आपका डाउट होगा fish pond के ऊपर, मछलियों के ऊपर, उनके केयर के ऊपर, वो सारा दूर हो गया होगा, वो सब क्लियर हो गया होगा। और अगर आपको इसके अलावा भी कुछ जानना है, कुछ पूछना है, तो उसके लिए आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। और अगर आपका मन हो तो आप अपने fish pond का वीडियो या फ़ोटो मुझे Instagram और फेसबुक पर शेयर कर सकते हैं, भेज सकते हैं। और इसके साथ-साथ आप इस वीडियो को भी अपने गार्डनर फ्रेंड्स के साथ व्हाट्सएप ग्रुप पर, फेसबुक पर शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और उनके साथ तो ज़रूर शेयर कीजिएगा जिनको मछलियाँ रखना पसंद है। और अगर आपको इसी तरीके की मछलियों से रिलेटेड, पौधों से रिलेटेड, गार्डन से रिलेटेड वीडियोस देखना पसंद है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले नोटिफिकेशन बेल पर भी क्लिक कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई भी गार्डनिंग से रिलेटेड, पौधे से रिलेटेड या फिर मछलियों से रिलेटेड वीडियो अपलोड करूं तो आप वो सबसे पहले देख पाएँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye.